बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Bia cooking lounge. और आज मैं एक नई रेसिपी के साथ आई हूँ जो बहुत ही मज़ेदार है और उसका नाम है Chinese Drop CornsHow To Make Chinese Drop CornsExplore With Bia। और इसमें डलता है 1 कप मैदा, 3 टेबलस्पून इसमें सूजी जाएगी, हाफ टी स्पून इसमें बेकिंग पाउडर जाएगा, 1 पिंच इसमें food colour yellow वाला जाएगा, ठीक है। और इसमें 1 कप ग्राइंडेड sugar जाएगी और 1 कप milk जाएगा, 2 eggs जाएंगे, ठीक है। आइए हम इसको रेडी करें। तो आइए अब हम बैटर बनाएं। बैटर बनाने के लिए देखिए सबसे पहले मैंने मैदे, मैदा लिया है और उसके अंदर मैंने सूजी को मिक्स किया है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको मिक्स कर देना है दोनों चीज़, तीनों चीज़ों को। इसमें बेकिंग पाउडर भी है, ठीक। ये देखिए ये हमने तीनों चीज़ें मिक्स कर दी। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे ग्राइंडेड जो हमने ली थी, ठीक है। अच्छी तरह से उसको ग्राइंड कर लिया था हमने। और अब मैं इसमें eggs डालूंगी। <clears throat> इसमें 2 eggs जाएंगे। अब इसको मैं अच्छी तरह से चम्मच के साथ मिक्स करूंगी। ये देखें इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता मिक्स करते जाना है हमने तमाम चीज़ों को। अब इसमें मैं milk ऐड करूंगी और milk ऐड करके दोबारा से मैं इस बैटर को अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और कोशिश करूँगी कि इसके तमाम लम्स ख़त्म कर दूँ मैं, ठीक है। ये देखें इस तरह से तमाम लम्स ख़त्म हो गए हैं। ये देखें मेक श्योर कि लम्स ख़त्म हो जाएं, तभी तो हमारा बैटर अच्छा बन जाएगा। अच्छी तरह से इसको हिलाना है। ये देखिए इस तरह से मैं इसको कर रही हूँ। फिर हमने थोड़ा सा इसमें मैंने चुटकी बताया था आपको, तो वो हमने yellow food colour ऐड कर देना है। फिर उसको हमने अच्छी तरह से फिर मिक्स कर देना है ये, ठीक है। और ये देखें ये कलर आएगा इसका, ठीक है। अब हमने तेल को गरम कर लेना है एक साइड पे, और गर्म गरम तेल के अंदर हमने इसको पकौड़ों की तरह हमने इसको फ्राई करना है। ये देखिए इसे चम्मच से आप इसको कर लें, डिफरेंट शेप्स बनेंगी। आप चाहें तो, अ, इसको, अ, पेपर कॉर्न में भी डाल के तो आप फ्राई कर सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप जिस शेप के चाहें, लंबे करना चाहें, जिस तरह से भी वो बना सकते हैं आप लोग। ये आपने इस तरह से तेज़, चूँकि ऑयल तेज़ था, गरम था, इस वजह से हमने जो है इसमें तेज़ तेज़, अ, हिलाई जाना है और ज़्यादा, ताकि वो जले ना, ठीक है। इसको पलटना है साथ साथ हमने, साथ साथ मैं और डालती जा रही हूँ। ये देखें इस तरह से।
अब मैं इसको पलट रही हूँ और ये देखिए ये लाइट ब्राउन सा कलर आएगा। लाइट ब्राउन कलर होने के बाद हमने इनको निकाल देना। ये अच्छी तरह से फूल गए हैं, बेकिंग पाउडर की वजह से ये बहुत अच्छे से फूल गए हैं। ये देखिए, और ये बड़े मज़े के होते हैं, फूले फूले से, सॉफ्ट से, और ये मीठे में आते हैं, तो आप चाय के साथ भी ये खा सकते हैं, बहुत अच्छे बनते हैं। इस तरह से मैंने ये तमाम इस तरह बना दिए हैं और देखें हल्के हल्के मैं इनको हिलाई जा रही हूँ। ये देखिए तमाम मेरे कॉर्न्स रेडी हैं। और अब मैं इनको ग्राइंडेड शुगर में इस तरह से लेप करके तो अब मैं इनको रखती जाऊँगी सर्विंग डिश में, ठीक है। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्लीज़ कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. और ये देखिए इस तरह से ये बन गए हैं।